So hello friends, welcome to the new video of Market Trader. दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो फॉल हो रहा है मार्केट में किस कारण से हो रहा है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात आपके लिए जाननी ये हो जाती है कि क्या ये फॉल जो कंटिन्यूअसली गिरता ही रहेगा मार्केट अभी, और कब तक गिरेगा, कहाँ तक गिरेगा, या फिर हमको रिकवरी देखने को मिल सकती है, इसके बारे में पूरा डिस्कशन करेंगे। Nifty BankNifty की जो डीप एनालिसिस थी 2018 से लेके 18 से लेके मैंने 2023 तक करके बताई कि मार्केट जनवरी के एंड में फॉल करता है, तो एग्जैक्टली मार्केट में वैसा ही हो रहा है। हालांकि कुछ योगदान उसमें HDFC bank का है, कुछ अदर रिजल्ट भी खराब आ रहे हैं कंपनियों के, और फिर मिलजुल के सारा मार्केट को गिरा रहे हैं, लेकिन हिस्ट्री भी कहीं ना कहीं अपना काम कर रही है। दूसरी चीज़, कल है सेंसेक्स की एक्सपायरी। अब मुझे नहीं पता आप में से कितने लोग सेंसेक्स का ट्रेड करते हैं नहीं करते हैं, लेकिन उसका भी कुछ सिमिलर काइंड ऑफ चार्ट है। मैं पूरी डिटेल एनालिसिस आपके साथ 2017 से लेके और 2024 तक का बताने वाला हूं कि सेंसेक्स में क्या हुआ था और दो, इस 2024 में जनवरी के एंड में क्या होने वाला है सेंसेक्स में, तो उसका भी डिटेल एनालिसिस देखिएगा। पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि मैं आपसे कभी डिमांड नहीं करता हूं कि मेरा कोर्स ज्वाइन करिए, लिंक ओपन करिए, कभी नहीं, नथिंग। मैं तो कहूँगा कभी करना भी मत। बस सिर्फ आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। बस इतना ही मांगता हूँ, ये रिक्वेस्ट करता हूँ, मांगता भी नहीं हूँ इवन। तो आपकी अच्छा लगेगा वीडियो तो जरूर कर देना, पहले वीडियो देख लो या फिर पहले कर दो, क्योंकि फिर आप बाद में भूल जाते हो। अब बात आते हैं निफ्टी में हम कैसे ट्रेड करके चल सकते हैं। ये निफ्टी का चार्ट है दोस्तों, हम इसको पहले डेली टाइम फ्रेम पर लेके चलते हैं। और डेली टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो मार्केट हम टॉप से लेते हैं, क्योंकि मार्केट मैं अच्छा एक चीज़ और आपको मैं याद दिला देता हूँ, मैंने आपको पिछले दो तीन दिन पहले ये कहा था कि मार्केट अपने टॉप में है और टॉप में मार्केट डोजी कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है, which is not a good sign. Market अभी इनडिसीजन जोन में जा चुका है, डिसीजन नहीं ले पा रहा है कि ऊपर के लिए जाऊँ या नीचे के लिए जाऊँ। और फिर अगले दिन मार्केट में एक बड़ा गैप डाउन हमें देखने को मिला। हालांकि आज जो कैंडलस्टिक पैटर्न बनी हुई है ये भी कोई बहुत अच्छी कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं है, ये डोजी कैंडलस्टिक पैटर्न बनी हुई है। इसका मतलब भी सेम यही होता है जो इसका मतलब होता है, यानी कि indecision. Market is not able to decide where to go, go to the upside और go to the down side. Simple सा लॉजिक होता है इस टाइप की कैंडल का। अच्छा, हम देखते हैं कि मार्केट ने टॉप से लेके अभी तक कितने पॉइंट का फॉल कर दिया है। तो ये हमने टॉप पकड़ा और ये हमने बॉटम पकड़ा। तो निफ्टी की मैं स्पेशली बात करूं, within two days within two days Nifty ने 800 पॉइंट का फॉल किया। हालांकि आज थोड़ा बहुत रिकवरी इसमें देखने को मिली है। बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे आपके साथ शो करनी थी ये कि 2018 से लेके 2023 तक हमने देखा कि निफ्टी जो है हर साल जनवरी के एंड में गिरता है। देखा था आपने? नहीं देखा तो, तो प्लीज़ परसों की वीडियो, कल की वीडियो को छोड़ के परसों वाली वीडियो देखना, यानी कि एक दो दिन पहले की वीडियोस देखना, मैंने बताया हुआ है आपको।
लेकिन क्या यहाँ से भी और फॉल करेगा? We don't know, हम नहीं जानते। लेकिन अगर मार्केट फॉल करता है तो देखिए मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ, ये ट्रेंड लाइन आपकी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली, क्योंकि मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट दिया था, एक अपसाइड का मूव दिया, छोटा सा मार्केट ने एक करेक्शन लिया, रिट्रेसमेंट लिया, फिर एक बुल रैली स्टार्ट करी, फिर एक छोटा सा रिट्रेसमेंट लिया, फिर मार्केट ने एक बुल रैली स्टार्ट करी एंड then मार्केट ने एक रिट्रेसमेंट दिया। अगर देखो, मैं कल भी आपको यही बात बता रहा था कि मार्केट का रिवर्सल पॉइंट है ये, मार्केट के ये जोन हो गया, ये जोन हो गया, ये रिवर्सल पॉइंट है। अब आप खुद सोचिए, आपको ये लेवल यहाँ तक हटा दीजिए चार्ट, इस लेवल को टूटने के बाद आपके पास कोई सपोर्ट दिखाई पड़ रहा है मार्केट में? जी हाँ सर दिखाई पड़ रहा है, लेकिन कहाँ दिखाई पड़ रहा है ये भी तो बताओ। तो वो सीधा दिखाई पड़ रहा है मार्केट में निफ्टी में सपोर्ट अराउंड यहाँ पर। और ये लेवल कौन सा है? ये लेवल है इक्कीस हजार का, 21,000 का लेवल है। और अभी निफ्टी कहाँ पर ट्रेड कर रहा है? निफ्टी ट्रेड कर रहा है 21,500 के आसपास, यानी कि और 500 पॉइंट का फॉल अब मार्केट देने का पोटेंशियल रखता है। सिर्फ और सिर्फ कब? जब आपका ये वाला सपोर्ट जो आज मार्केट ने यहाँ पर क्रिएट किया है ये तोड़ देता है, तो सीधा मार्केट आपको 21,000 के लेवल पे आता हुआ दिखाई पड़ सकता है। इतना चीज़ को ध्यान रखिए। बियरिश आप अभी हुए नहीं हो जब तक मार्केट कंप्लीटली 21,000, वैसे तो बियरिश हम हो चुके हैं क्योंकि मैंने कहा था 21,500 के नीचे हम जैसे ही जाएंगे बियरिश हो जाएंगे। बेयरिश तो हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मार्केट ने पूरा जोर लगा दिया है बायर्स ने और 21,500 के आसपास क्लोजिंग दिलाई है। अगर ये लेवल टूट जाता है मार्केट में तो फिर हम अनदर 500 पॉइंट के फॉल के लिए रेडी हैं, इतना आप समझ लीजिए। ओके, अब मार्केट को रिवर्सल लेना है तो मार्केट को यहाँ से इमीडिएटली एक रिवर्सल लेना होगा। लेकिन मेरी एक बात ध्यान से सुनिएगा, जनरली एक दिन ट्रेंडिंग, दो दिन ट्रेंडिंग, तीन दिन ट्रेंडिंग, मार्केट में ऑलरेडी पिछले दो तीन दिन से ट्रेंडिंग है, हर दिन ट्रेंड में नहीं रहने वाला है। परसों ट्रेंडिंग था, निफ्टी की एक्सपायरी थी, आज ट्रेंडिंग था, BankNifty सॉरी आज निफ्टी की एक्सपायरी थी, कल बैंक जो लास्ट का दिन गया उस दिन BankNifty की एक्सपायरी थी। तो हर दिन ट्रेंडिंग नहीं रहेगा, हो सकता है कल का दिन फ्राइडे का मार्केट जो है साइडवे चला जाए, तो यहाँ पर एग्रेसिव कॉल पुट लेके मत बैठ जाना, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा आप लोग। अब कई लोग देखो जो कॉल कैरी करके रखे हुए थे, मुझे नहीं पता क्यों कॉल कॉल कैरी करके रखे हुए, जब आप देख रहे हो मार्केट गिर रहा है, होप जो है ना एक बहुत ही बड़ी खतरनाक चीज़ है दोस्तों मार्केट में, होप में ट्रेडिंग मत करो कभी भी, बहुत ही डेंजरस चीज़ है। अब हम आते हैं छोटे टाइम फ्रेम पर कि अगर हमें अपॉर्चुनिटी मिलती है तो हम कैसे निफ्टी में ट्रेड करके चल सकते हैं। छोटे टाइम फ्रेम पर चलते हैं। So this is our Nifty small time frame, one hour time frame, और इसको हम लेके चलते हैं थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम पर। आज के दिन पे अगर आप देखोगे थर्टी मिनट नहीं, फिर हम फिफ्टीन मिनट पे चलेंगे, तो आज के दिन पे निफ्टी ने मुझे काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट दिखाया था, लेकिन वो प्रॉफिट मार्केट पूरा लेके चला गया और कॉस्ट टू कॉस्ट मुझे बाहर निकाल दिया। चलो दुख इस बात का नहीं है कि वो हुआ, लेकिन ठीक है। देखो यहाँ पर कहीं शॉर्ट पोजीशन बनाई थी, एक ह्यूज करेक्शन मार्केट ने दिया और अगली ही कैंडल में जितने देर मैं समझ पाता, सोच पाता कि भाई क्या करना है, पोजीशन को होल्ड करना है या पोजीशन को कैरी करना है, जो भी करना है, लेकिन इमीडिएटली ये कैंडल देखो आप, मार्केट ने डेढ़ सौ पॉइंट की बना दी।
अब इस पॉइंट में ही हम कॉस्ट टू कॉस्ट बाहर निकल गए और फिर उसके बाद डन फॉर द डे हो गया हमारा। लेकिन आप अगर कल ट्रेड करते हो तो कैसे ट्रेड करके चलना है, Nifty के मैं लेवल्स कुछ बता रहा हूँ, नोट डाउन करिएगा। Twenty one thousand three hundred forty, sorry three hundred ten, three hundred ten to three hundred forty, यानी कि इक्कीस हज़ार, मैं इसको सही से लिखता हूँ, twenty one thousand three hundred ten to three hundred forty जो रेंज होगी, this will be your dip buying range in Nifty. और ये रेंज कहाँ पर निकल कर आती है, एक तो मैंने आपको बताया ये ट्रेंड लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, दूसरा ये सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कहीं मार्केट, जैसे कि आज आजकल आप देख रहे होंगे मार्केट सीधा गैप डाउन ओपन हो जाता है, गैप डाउन के बाद मार्केट थोड़ा नीचे आया, कहीं यहाँ पर सपोर्ट लेने लगा, तो फिर आप यहाँ पर एक बाइंग साइड का ट्रेड देख सकते हो। This will be your level. आपको सर मार्केट बहुत तेज़ी से ऊपर निकल जाता है, बाई नहीं कर पाते हैं, तो यार उसका मैं क्या सॉल्यूशन निकाल सकता हूँ, उसका कोई सॉल्यूशन ही नहीं है, क्योंकि हो ऐसे ही रहा है कि मार्केट आता है, फॉल करता है और फटक से एक डिप लगाता है और बहुत तेज़ी से ऊपर निकल जाता है, ताकि किसी को बाइंग का मौका ना मिल पाए। सो इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। तो ये आपका फर्स्ट बाइंग लेवल हुआ Nifty में। मैं दूसरा Nifty में जो बाइंग लेवल आपको बता रहा हूँ वो होने वाला है आपका twenty one thousand five hundred fifty. कहाँ पर निकल कर आता है ये एग्जैक्टली देखिए, ये लेवल निकल कर आता है आपका यहाँ पर, यानी कि मार्केट फ्लैट ओपनिंग दे या मार्केट गैप डाउन ओपनिंग दे, इस लेवल को क्रॉस करने के बाद जब मार्केट 21,550 को ऊपर के लिए निकालेगा और निकालेगा तो नौ बज के तीस मिनट के बाद निकालेगा, तब हम बाइंग करेंगे डायरेक्टली। अगर मार्केट गैप अप हो जाता है तो इस सिचुएशन में हम ट्रेड नहीं लेंगे, हम ट्रेड लेंगे फ्लैट ओपनिंग में या गैप डाउन ओपनिंग के बाद जब मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा और इस लेवल को क्रॉस करेगा तो हम बाइंग करेंगे। तो दो लेवल आपके Nifty में बाइंग के लिए मैंने आपको बता दिए हैं। सेलिंग की अगर नौबत आ जाती है सेलिंग की, तो हम कैसे सेलिंग करके चल सकते हैं। Twenty one thousand two hundred ninety will be your last deadline level. ये लेवल टूटता है तो मैंने आपको बताया कोई सपोर्ट है ही नहीं, उसके बाद सीधा सपोर्ट निकल कर आ रहा है 21,000 के नियर बाई। तो ऐसा नहीं कि बिल्कुल यहीं आके रुकेगा, हो सकता है 21,100 पे सपोर्ट ले ले, 150 पे सपोर्ट ले ले। ये तो मैं आपको एक कंडीशन बता रहा हूँ किस तरीके से हो सकता है। तो 21,290 आपका कहीं इधर के आसपास निकल कर आता है। Nifty अगर गैप डाउन ओपनिंग दे या फ्लैट ओपनिंग के बाद इस लेवल को तोड़ता है तो ये अब आपका सेलिंग लेवल होने वाला है Nifty में। जो दूसरा सेलिंग लेवल होगा आपका वो होगा 21,490 टू 520। कहाँ पर है ये? इक्कीस चार सौ नब्बे से इक्कीस पाँच सौ बीस। ये बिल्कुल ये जो येलो कलर की आप देख रहे हो ना, बॉक्स से पट्टी आप देख रहे हो, this is your selling area. ऐसा नहीं कि मॉर्निंग में ओपन हुआ नौ पंद्रह पे और यहाँ पर पुट ऑप्शन ले लिए, ऐसी गलती नहीं करनी है। ये बिल्कुल गैम्बलिंग वाली थिंकिंग है। यहाँ पर देखना है, समझना है मार्केट को। जैसे कि यहाँ पर देखिए इस लेवल पर आया मार्केट, डोजी कैंडलस्टिक पैटर्न बनाने लगा, तो हमें कहीं ना कहीं हिंट, ये तो पंद्रह मिनट का चार्ट है ना इसलिए आपको दिख रहा होगा। मैं भी इसको पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर प्लेस करता हूँ, फिर आपको देखने को मिलेगा कैसे मार्केट आपको हिंट देता है। लाइक दिस, इस तरीके से देखिए यहाँ पर जैसे मार्केट ने आपको एक हिंट दिया, तो क्या हुआ, जैसे मार्केट ऊपर जा रहा था तो इसकी जब ग्रीन कैंडल जब नीचे बन रही थी तो बड़ी बड़ी बन रही थी, लेकिन जब ऊपर पहुंचा तो छोटी छोटी कैंडलस्टिक पैटर्न बनना शुरू हो गई। तो इसका मतलब मार्केट कहीं ना कहीं नीचे आना चाह रहा है। तो ऐसी कंडीशन में आप यहाँ पर सेलिंग साइड का ट्रेड बना सकते हो। This will be your second selling level. तो ये रही दोस्तों कुछ Nifty के एनालिसिस। अब आते हैं हम BankNifty के चार्ट पे। तो BankNifty में अगर हमें ट्रेड करना है कैसे करके चल सकते हैं, पहले हम समझेंगे डेली टाइम फ्रेम पर कि एक्चुअली में what is going on in daily time frame. ध्यान से देखिए, आपको मैंने एक लेवल बता, ये रेंज बताई थी कि मार्केट को अगर ऊपर जाना है तो इस रेंज को मार्केट को ब्रेक ब्रेकआउट करना पड़ेगा, और अगर नीचे जाना है तो मार्केट को इस रेंज को ब्रेक डाउन करना पड़ेगा। तो फाइनली मार्केट ने क्या डिसाइड किया कि इस रेंज का ब्रेकडाउन दिया है। ध्यान से देखिएगा, हम बेयरिश तो BankNifty में ऑलरेडी हो चुके हैं, लेकिन हमें एक चीज़ ध्यान रखनी जो कि हमें मिस भी नहीं करनी है कि जब मार्केट में फॉल आया था तो इस ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर एक हेल्थी रिट्रेसमेंट लिया, फिर मार्केट ने एक ब्रेकआउट दिया। हो सकता है मार्केट इस रिट्रेसमेंट के बाद यहाँ से एक अपसाइड का मूवमेंट देना शुरू कर सकता है। यहाँ से हैवीली पुट लेके नहीं जाना है, बेयरिश नहीं होना है। हो सकता है कल गैप डाउन ओपनिंग हो जाए, देखो वो तो मेरे हाथ में, वो तो किसी के हाथ में भी नहीं है गैप अप या गैप डाउन ओपनिंग, लेकिन ध्यान रखना कि ये मार्केट का क्या है, ये ट्रेंड लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, पास्ट में इसने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है BankNifty के लिए, तो हम इसको इग्नोर बिल्कुल नहीं कर सकते। एक चीज़, ये ट्रेंड लाइन आपने देख ली, अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ था, मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया, एक तगड़ा फॉल हमको देखने को मिला, फिर मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट लिया और एक ज़बरदस्त रैली हमको देखने को मिली। सेम मार्केट यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है। देखते हैं कल ये लेवल कैसे यहाँ पर अपना रोल प्ले करने वाला है। आइए छोटे टाइम फ्रेम पर चलते हैं और समझते हैं कि ट्रेड कैसे करना है। तो ये BankNifty का स्मॉल टाइम फ्रेम है, यानी कि फाइव मिनट का टाइम फ्रेम। इसको मैं एक काम करता हूँ, प्लेस करता हूँ फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए अगर कल के ट्रेडिंग सेशन में BankNifty हमें, मैं स्पेशली बात कर रहा हूँ forty five thousand five hundred, forty five thousand five hundred to five hundred fifty, यानी कि पैंतालीस पाँच सौ से लेके पैंतालीस पाँच सौ पचास के नियर बाई कहीं मार्केट हमें सपोर्ट लेता दिखाई पड़ता है। और आपको ध्यान होना चाहिए, याद होना चाहिए कि मैंने आपको क्यों बताया है। एक तो आपको ये ट्रेंड लाइन, कितनी स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइन आपने खुद देख ली डेली टाइम फ्रेम पर, दूसरा आपने ये वाला जो सपोर्ट लेवल है ये भी देख लिया कितना इंपॉर्टेंट है। मैं कह रहा हूँ बेयरिश हो जाओ, लेकिन एक बारी ये लेवल टूटने दो। सॉरी दोस्तों, माइक हिल गया था यहाँ पे। तो मैं कह रहा हूँ बेरिश हो सकते हो, लेकिन बेरिश आप इस, जब ये ट्रेंड लाइन टूट जाएगी ना, इसके बाद आप खूब बेरिश हो जाओ, क्योंकि उसके बाद देखो ये जो लेवल है 45,500 का, उसके बाद कोई सपोर्ट नहीं है मार्केट के पास। ध्यान दीजिए, कोई सपोर्ट है कोई नहीं, खुला रेंज आपके पास। और कहाँ तक की रेंज है, कम से कम 44,800 तक की, यानी कि यहाँ से 700 पॉइंट और हैं आपके पास BankNifty में। वैसे 600-700 पॉइंट तो BankNifty आजकल एक ही दिन में फिल कर दे रहा है, आप खुद ही देख रहे हो। यहाँ से इतनी बड़ी रैली, फिर एक बड़ा डंप मार दिया यहाँ पर आज। तो यहाँ पर देखो क्या हुआ, कैसे ट्रैप किया गया आज रिटेल ट्रेडर को। यहाँ पर उनको खूब, उनको मतलब ये दिला दिया कि भाई रिवर्सल आने वाला है। और जब सब ने भर दिया यहाँ पर माल अपने ब्रोकर पे, मतलब अपने टर्मिनल पे, उसके बाद डंप कर दिया सेकंड हाफ में मार्केट को। तो मैं कभी भी इस टाइप से नहीं करता हूँ। मैं अपनी बाइंग कैसे करता हूँ, मैं डिप में, और डिप में बल्क नहीं, जैसे हज़ार क्वांटिटी बाय कर लेते हैं लोग, ऐसे नहीं। यहाँ पर कैसे करना है, देखो एक छोटा डिप आया दस क्वांटिटी ले ली, फिर छोटा डिप आया पाँच क्वांटिटी ले ली, फिर छोटा आया फिर एक क्वांटिटी ले ली। मैं Stocks की बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर इंडेक्स की बात अभी नहीं कर रहा हूँ। इस तरीके से बाइंग करनी चाहिए। ओके, अभी हम देखते हैं BankNifty मैंने आपको जो पहला बाइंग लेवल बताया कौन सा, 45,500 टू 550, जो कि आपकी ये वाली रेंज है। ओके, अब आपको ध्यान रखना है कि BankNifty में सिर्फ और सिर्फ हमारे पास एक ही बाइंग लेवल है। मैं कह सकता हूं कि भाई ब्रेकआउट के बाद हम यहाँ पर बाइंग करेंगे, लेकिन बिल्कुल भी मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं ब्रेकआउट बाइंग में। अगर हमें मार्केट डिप में मिलता है बाइंग करने के लिए तो हम बिल्कुल करेंगे, लेकिन अगर ब्रेकआउट दे के ऊपर जा रहा है तो मैं नहीं करूँगा, क्योंकि हो सकता है यहाँ से रजिस्टेंस ले ले, यहाँ से रजिस्टेंस ले ले और फिर नीचे के लिए फॉल कर दे, क्योंकि यहाँ से ज़्यादा कोई गैप है नहीं, सिर्फ दो सौ ढाई सौ पॉइंट है, और दो सौ ढाई सौ पॉइंट के लिए मैं कोई रिस्क यहाँ पर लेने वाला नहीं हूँ, क्योंकि BankNifty के लिए दो सौ ढाई सौ पॉइंट जस्ट कुछ भी नहीं होता है, पीनट्स होता है। ओके, सेलिंग की बात करते हैं BankNifty में। अगर BankNifty 45,460 इस लेवल का ब्रेकडाउन देता है डाउन साइड के लिए, तो आपको यहाँ पर एक सेलिंग देखने को मिल सकती है, एकदम बिल्कुल डेंजरस सेलिंग, और जो कि आपका होता है कहीं इधर के आसपास। देखिए ये लेवल का ब्रेकडाउन देता है तो हम यहाँ पर सेलिंग करके चल सकते हैं, and our target will be 45,200, 45,000। देखो वो तो डिपेंड करता है कि कहाँ पर जाके मार्केट सपोर्ट ले रहा है, but this will be our selling level in bank Nifty. Got it. दूसरा जो सेलिंग लेवल होने वाला है BankNifty में वो होगा 46,040 टू 100, यानी कि 60 पॉइंट की जो रेंज होगी हमारी सेलिंग रेंज होगी, विच इज़ अराउंड हेयर, क्योंकि जहां से मार्केट ने कल सपोर्ट लिया था वहीं से मार्केट ने आज रेजिस्टेंस लेके फॉल किया है। बहुत हाई पॉसिबिलिटीज़ हैं कल मार्केट यहाँ पर फिर से रेजिस्टेंस ले एक एम पैटर्न बनाने का ट्राई कर सकता है। तो ये हमारा एक सेलिंग लेवल होने वाला है BankNifty में। तो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल है Market Trader ऑफिशियल नाम से, लिंक मैंने इसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप चाहो तो यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके एक बार चेक करना। कोई कॉल एंड टिप्स मैं नहीं देता हूँ और ना ही कभी देने को किसी को रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि कॉल एंड टिप्स में सिर्फ और सिर्फ रिटेल ट्रेडर लॉन्ग टर्म में लॉस ही करता है, प्रॉफिटेबल तो कभी कोई हुआ नहीं है और ना ही कभी होने वाला है। ध्यान दीजिएगा इस चीज़ का, सिर्फ और सिर्फ लर्निंग लीजिए, जितनी as much as learn you can. तो आप यहाँ पर देखिए मैं लेवल्स आपके साथ शेयर करता हूँ, सिर्फ और सिर्फ लेवल्स, और लेवल से क्या होता है आप देखना कि जहाँ से मैं बताता हूँ वहीं से मार्केट एकदम एग्जैक्ट तो नहीं लेकिन नियर बाई वहीं से मार्केट रजिस्टेंस लेता है, सपोर्ट लेता है। तो लर्निंग मैं भरपूर आपके साथ शेयर करता हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में फ्री ऑफ कॉस्ट है। हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर फिन निफ्टी के बारे में कि फिन निफ्टी में हम कल कैसे ट्रेड करके चल सकते हैं। झटपट से पहले मैं एक बार डेली टाइम फ्रेम दिखाता हूँ, फिर मेरे को सेंसेक्स का चार्ट भी आपको दिखाना है क्योंकि कल उसकी एक्सपायरी है। ध्यान दीजिएगा same similar kind of chart bank Nifty का था, similar kind of fin Nifty का है, वही ट्रेंड लाइन से सपोर्ट मिल रहा है, वही गैप, वही कैंडलस्टिक पैटर्न सेम। तो इसमें ज़्यादा हम टाइम लेंगे नहीं डेली टाइम फ्रेम पर, सीधे छोटे टाइम फ्रेम पर लेवल्स डिस्कशन करते हैं। यहाँ पर देखिए फिन निफ्टी की मैं बात कर रहा हूँ, twenty thousand two hundred thirty to टू हंड्रेड सिक्सटी। ये जो होगी दोस्तों आपकी, ये आपकी एक डिप बाइंग रेंज होगी, जैसे कि मैंने आपको BankNifty में बताई थी। ध्यान देना इस चीज़ का। और सिर्फ और सिर्फ एक ही बाइंग लेवल है। अगर ब्रेकआउट देके ऊपर निकल रहा है तो मैं यहाँ पर इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि फिर ऊपर रेजिस्टेंस निकल आता है, तो इसलिए इंटरेस्टेड नहीं हूँ। उसके लिए टेलीग्राम है ना, टेलीग्राम पर मैं आपको अपडेट करूंगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अब सारे लेवल्स वीडियो में थोड़ी ना बताएंगे, वीडियो में कैसे बता सकते हैं, बता भी कैसे सकते हैं, मार्केट अभी ओपन ही नहीं हुआ है। लेकिन हमारे पास जो सुटेबल चीज़ें दिख रही हैं वो तो हम डिस्कस कर ही सकते हैं ना यहाँ पर कि भाई ये डिप बाइंग रेंज है, ये टूटा तो फिर बड़ा फॉल आएगा, तो इसलिए यहाँ पर अगर सपोर्ट लेता है तो अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बनेगा ऊपर के लिए। तो that's why we chose this level in Nifty, sorry in bank Nifty और इन फिन Nifty. ओके, अब बात करते हैं यहाँ पर सेलिंग लेवल की, क्योंकि एक ही बाइंग लेवल है। अगर फिन Nifty twenty thousand one hundred ninety एक बीस एक सौ नब्बे के नीचे निकलता है तो फिर हमको एक बड़ा क्रैक देखने को मिल सकता है। कल फिन Nifty हो या BankNifty हो, मैं दोनों की बात कर रहा हूँ, क्योंकि फिर कोई सपोर्ट आपके पास है नहीं नियर बाई, काफ़ी नीचे के लिए मार्केट यहाँ पर आ सकता है। इस चीज़ का ध्यान रखना, बीस एक सौ नब्बे के नीचे एक छोटा सा रेजिस्टेंस लेवल है यहाँ पर, जो कि लेवल आपका निकल कर आता है twenty thousand five hundred to five hundred thirty. ये आपको रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर सकता है फिन Nifty में, तो इस लेवल पर अपनी नज़र बना के रखना। तो ये रही फिन Nifty analysis. आइए बात करते हैं सेंसेक्स के बारे में। तो सेंसेक्स में हम क्या एनालिसिस यहाँ पर कर रहे थे डेली टाइम फ्रेम पर, पहले झटपट से चलते हैं। देखिए ये चार्ट है दो हज़ार चौबीस जनवरी का, जनवरी के सेकेंड हाफ में सेलिंग। ये है दो हज़ार तेईस का, जनवरी के सेकेंड हाफ में सेलिंग। ये है चार्ट जनवरी दो हज़ार बाईस का, जनवरी के सेकेंड हाफ में सेलिंग। ये चार्ट है जनवरी दो हज़ार इक्कीस का, जनवरी के सेकेंड हाफ में सेलिंग। हालांकि एक फरवरी से बाइंग आ गई थी, लेकिन जनवरी के सेकेंड हाफ में सेलिंग हुई। जनवरी मंथ के एंड में बात कर रहा हूँ, जनवरी मंथ एंड में फिर सेलिंग। चार्ट है दो हज़ार बीस का, दो हज़ार उन्नीस का चार्ट, जनवरी के मंथ एंड में सेलिंग। जनवरी दो हज़ार अठारह का चार्ट है, जनवरी के मंथ एंड में सेलिंग। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये डाटा बोल रहा है, ये रिकॉर्ड्स बोल रहा है, और आपको इन चीज़ों पे ध्यान देना है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना कि जो सेंसेक्स है अभी एक ऐसे लेवल पे, मैं अभी वन आवर के चार्ट में आपको दिखाता हूँ, ये देखिए एक ऐसे जंक्शन पे है कि यहीं से रिवर्सल लिया था मल्टीपल टाइम। अगर घूमना है तो यहीं से घूमेगा, नहीं घूमना है अगर अपनी हिस्ट्री रिपीट करनी है तो फिर इसको गिरना होगा। और लेवल है डेडलाइन लेवल सत्तर हज़ार आठ सौ, seventeen thousand eight hundred, seventy thousand eight hundred के नीचे निकलता है तो फिर एक बड़ा क्रैक हमको सेंसेक्स में देखने को मिल सकता है। कल इसकी एक्सपायरी है, जो बेस्ट बाइंग लेवल होगा वो हो सकता है सॉरी seventy one thousand one hundred के आसपास, जो बेस्ट बाइंग लेवल हो सकता है सेंसेक्स में। और जो बेस्ट सेलिंग लेवल सेंसेक्स में हो सकता है वो हो सकता है सेवेंटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास। तो इस चीज़ का ध्यान रखना दोस्तों। I hope कि वीडियो अच्छी लगी होगी। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, चैनल पे पहली बार हो सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। एम करते हैं वन लाख फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर का जनवरी के एंड तक।
तो थैंक यू सो मच दोस्तों। दोस्तों अगर आप में से हर एक पर्सन सब्सक्राइब करता है और बेल आइकन प्रेस करता है ऑल के बटन पे, तो मुझे इससे बहुत मोटिवेशन मिलेगा ऐसी डीप एनालिसिस वीडियो बनाने के लिए, और मैं आपकी हमेशा हेल्प करता रहूँगा फ्री ऑफ कॉस्ट। कोई किसी का चार्ज नहीं, जैसे कि आजकल आपको पता है थोड़ा सा बताएंगे उसका चार्ज लेंगे, कुछ भी नहीं, फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी सेवा करता रहूँगा। बस आप जनवरी के एंड तक सब्सक्राइब कर दीजिए वन लाख फिफ्टी थाउजेंड।